अगर आप आने वाले टाइम में कॉलेज या स्टडी पर्पज से एक लैपटॉप लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हमने वो सारे पॉइंट्स कंसीडर करे हैं जो आपको स्टडी पर्पस लैपटॉप लेने से पहले पता होने चाहिए। और आखिर में कुछ रिकमेंडेशन भी है जो मेरे को लगता है कि स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से बढ़िया लैपटॉप है। देखो, स्टूडेंट्स को मैंने दो कैटेगरीज में बांटा है। पहला है सिर्फ स्टडी, जिसमें फोकस है सिर्फ कॉलेज, मतलब कि आप रिसर्च कर रहे हो, एकेडमिक वर्क कर रहे हो, प्रोजेक्ट्स कर रहे हो, प्रोग्रामिंग कर रहे हो, साथ में कंटेंट वॉचिंग एक्सेट्रा। और दूसरा है स्टडी प्लस, मतलब आप स्टडी तो कर ही रहे हो, उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा काम भी कर रहे हो, जैसे कि कंटेंट क्रिएशन हो गया, गेम डेवलपमेंट हो गया, एनिमेशन हो गया, डिजाइनिंग हो गया, 3D हो गया, गेमिंग हो गया एक्सेट्रा। इसके अंदर दो कैटेगरी और आएंगी। अगर आप AI ML सीखने वाले हो तो भी आप इसी के अंदर आओगे, और अगर आप आर्किटेक्ट या मैकेनिकल में डिजाइनिंग करना पसंद है आपको तो भी आप इसी कैटेगरी में आओगे। अब आप देखो आप किस कैटेगरी में फॉल करते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे चलते हैं लैपटॉप के, जो कि है CPU। देखो, लैपटॉप जो है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, मतलब आप 3-4 साल का कोर्स करोगे, काफ़ी लोग मास्टर्स भी करने जाएंगे, कुछ लोग जॉब भी करेंगे, तब भी वो लैपटॉप यूज़ में आएगा। फॉर एग्जांपल देखो, मेरा खुद का ये 10 साल पुराना लैपटॉप है और जब मैंने अपना कोर्स कंप्लीट किया था जॉब में मैं इसी लैपटॉप पे काम करता था। इसीलिए प्रोसेसर चूज करते समय हमें सिर्फ लेटेस्ट जनरेशन ही चूज करना है। 13th जेन लेटेस्ट है, बट 12th जेन भी काफ़ी बढ़िया है, उसको भी आप कंसीडर कर सकते हो। बट क्वेश्चन ये है कि भाई इतने सारे प्रोसेसर्स के ऑप्शन है, इसमें से लेना कौन सा है। अगर आप सिर्फ स्टडी पर्पज से देख रहे हो तो i3 का 12th जेन या 13th जेन या फिर Ryzen 5 7000 series बहुत बढ़िया काम करता है, आपके कॉलेज पर्सपेक्टिव से बहुत बढ़िया है। मतलब इस प्रोसेसर में आपका कॉलेज आराम से निकल जाएगा। और स्पेशली प्रोग्रामिंग ओरिएंटेशन से देखो तो इस प्रोसेसर पे आप प्रोग्रामिंग आराम से सीख सकते हो। बट अगर आपका बजट थोड़ा सा अच्छा है, अराउंड 50K तक, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप i5 processor पे जाओ, 12th जेन या 13th जेन। ये एकदम आइडियल प्रोसेसर है आपके कॉलेज लाइफ के लिए। देखो, काम आपका i3 processor भी कर सकता है, बट i5 processor आपको थोड़ा सा स्मूथनेस और फ्लेक्सिबिलिटी देता है काम के अंदर, मतलब थोड़ी प्रोसेसिंग फास्ट होगी, थोड़ा मल्टीटास्किंग अगर आप करोगे तो आराम से हो जाएगा, और अगर आपको कुछ हैवी सॉफ्टवेयर भी यूज करने हैं तो आपका लैपटॉप आराम से कर देगा, आपको स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। और अगर आप स्टडी प्लस वाले हो तो मिनिमम आपको 12th जेन या 13th जेन i5 processor ही लेना है। इसके ऊपर भी आप जा सकते हो, वो आपके बजट पे डिपेंड करता है। अब प्रोसेसर के नाम के आगे ना कुछ लेटर्स लिखे रहते हैं, जैसे कि H, HS, HX और U। तो जो U वाले प्रोसेसर होते हैं वो लो पावर परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज होते हैं, मतलब इनकी बैटरी लाइफ बढ़िया होती है बट उतनी हाई परफॉर्मेंस नहीं निकाल पाते है। H processor high performance होते हैं, HX इनका बड़ा भाई होता है, मतलब एक्सट्रीम परफॉर्मेंस, और HS H से थोड़ा सा नीचे आता है परफॉर्मेंस के मामले में। अगर आप स्टडी ओरिएंटेशन से ले रहे हो तो मेरे हिसाब से U या फिर H में से कोई भी चूज कर सकते हो। अगर आप स्टडी प्लस वाले हो तो H तो मिनिमम लेना है, और बजट अच्छा है तो HX भी जा सकते हो। Next important thing is graphics.
अगर आप स्टडी पर्पज से ले रहे हो तो इस ग्राफिक्स का इतना हैवी काम तो नहीं पड़ता है। आपके CPU के अंदर एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स होता है, वो सेल्फ कैपेबल होता है वो सारे टास्क हैंडल करने के लिए। अगर 40,000 तक का बजट होता है तो वहां पे आपको इंटेल UHD मिलता है जो कि बेस इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है। अगर उससे ऊपर 50,000 तक जाते हो तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप Iris Xe choose करो, जो कि थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करता है इंटेल UHD से। अब जो स्टडी प्लस वाले बंदे हैं उनके लिए तो भाई डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड मस्ट है। और कौन सा लेना है, सिर्फ एनवीडिया वाला, क्योंकि उसके अंदर कूडा कोर्स होते हैं जो कि आपके CPU को एक बूस्ट प्रोवाइड करते हैं और प्रोसेसिंग फास्ट करते हैं, specially in AI ML, 3D rendering and game development. और गेमिंग तो है ही यार। जो रिकमेंडेड GPU है इस टाइम पे 3050 बहुत बढ़िया है, 4 GB भी बहुत बढ़िया है, बट अगर आपका बजट है मैं रिकमेंड करूंगा 6 GB वाला लो, उसमें आप बहुत स्मूथली काम कर सकते हो। और हर GPU का एक TGP power होता है, तो जितनी ज़्यादा TGP होती है उतना बेटर वो परफॉर्म करता है। तो ये ज़रूर चेक कर लेना कि उस लैपटॉप में TGP कितनी है। अब 3050 वाले जो ग्राफिक कार्ड है वो अराउंड 60,000 से स्टार्ट होते हैं, बट अगर आपका 50,000 का बजट है तो आपको 2050 ही मिलेगा। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट है आपका रैम और SSD। अगर आप स्टडी ओरिएंटेशन से लैपटॉप ले रहे हो तो मेरे हिसाब से 8 GB RAM में आपका काम चल जाएगा, बट ऐसा लैपटॉप लेना जिसके अंदर आप अपग्रेड कर सको रैम एटलीस्ट 16 GB तक, जिससे कि अगर मान लो आगे चल के आपको थोड़ा सा प्रोसेसिंग पावर और चाहिए तो आप 8 GB RAM लगा के उसको 16 GB तक कर सको। अगर आपका बजट 50,000 से नीचे है तो आपको सिर्फ DDR4 ही जनरली देखने को मिलती है, लेकिन 50,000 से ऊपर अब DDR5 RAM भी आने लगी है। और अब वो टाइम चला गया जहां पे DDR4 और DDR5 के बीच में बहुत बड़ा प्राइस गैप आता था। अब दोनों सेम प्राइस पे आपको रैम मिल जाती है और DDR5 latest है और उसकी ज्यादा रीड और राइट स्पीड होती है, इसीलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप 50,000 से ऊपर जा रहे हो तो DDR5 लेना। और अगर आप स्टडी प्लस वाले बंदे हो तो मेरे हिसाब से 16 GB तो मिनिमम होना चाहिए। और ये जरूर चेक कर लेना कि अपग्रेड कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि कुछ लैपटॉप में 16 GB max होती है। मेरे हिसाब से 24 वाला या फिर 32 GB expandable RAM तक तो होना चाहिए। अब जनरली SSD ही आती है, अगर 50,000 से नीचे तो आपको Gen 3 मिलती है, 50,000 से ऊपर जा रहे हो तो ट्राई करो कि Gen 4 मिल जाए। एक एक्स्ट्रा स्लॉट भी होना चाहिए जिससे कि आप अपनी SSD upgrade भी कर सको। नेक्स्ट स्क्रीन, अगर आप देखो स्टडी वाले बंदे हो तो स्क्रीन का उतना मैटर करता नहीं है, और स्पेशली अगर आप बजट में हो, हाँ ट्राई ये करो कि थोड़ा सा ब्राइटनेस अच्छी मिल जाए 250 या 300 निट्स तक, और एंटी ग्लेयर हो तो आपका काम बढ़िया चल जाएगा। आप स्टडी प्लस वाले हो और थोड़ा सा कलर रिलेटेड काम करते हो, कलर एक्यूरेसी वाला, तो ये जरूर देखना कि 100% DCI-P3 हो या फिर 100% sRGB हो। और लास्ट में 2 in 1 laptop avoid करना, स्पेशली अगर आप आर्किटेक्ट या डिजाइनिंग के स्टूडेंट नहीं हो। 2 in 1 laptops थोड़े से एक्सपेंसिव आते हैं, मतलब अगर दोनों में सेम स्पेक्स है तो 2 in 1 laptop approximately 10 से 15 हजार महंगा होगा। अगर आप उतना बजट है आपका तो स्पेक्स में इन्वेस्ट करो, ना कि टच स्क्रीन में। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, बजट।
देखो, कुछ कॉलेजेस के अंदर ना कुछ सब्सिडीज या फिर कुछ स्कॉलरशिप होती है लैपटॉप के रिगार्डिंग, स्पेशली गवर्नमेंट कॉलेजेस में, तो वो आप चेक कर सकते हो। और दूसरा, लैपटॉप्स को आप एजुकेशन लोन के अंदर भी इंक्लूड कर सकते हो। और लास्टली, जितना आपको बजट मिल रहा है उस बजट में बेस्ट लैपटॉप लेने की सोचो, अननेसेसरी बजट को इंक्रीज मत करो। 50 है तो उसको 70 मत करो। हाँ, थोड़ा बहुत चलता है 55 तक ठीक है। अगर आपको अच्छा लैपटॉप उस बजट में नहीं मिल रहा है तो मैं यही बोलूंगा टाइमिंग पे खेलो। नवंबर अक्टूबर में बहुत बढ़िया सेल आती है, मतलब 70,000 के लैपटॉप 45-50,000 में मिल जाते हैं सारे ऑफर्स और क्रेडिट कार्ड वेडिट कार्ड लगाने के बाद। तो थोड़ा सा रुक जाओ अगर आपको बहुत नीड नहीं है अभी तो। और मैंने रिसर्च करके कुछ लैपटॉप्स को आइडेंटिफाई किया जो मेरे हिसाब से स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से बढ़िया काम करेंगे, और इनकी प्राइस ना फ्लक्चुएट करती रहती है, तो बेस्ट बाइंग प्राइस लिख दूंगा और सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सिर्फ पहले स्टडी वालों के लिए बता देते हैं, 30,000 से शुरू करते हैं। तो पहला लैपटॉप है Acer Aspire Lite। इसके अंदर आपको i3 processor मिल जाता है 12th generation का, रैम 8 GB है, अपग्रेड कर सकते हो, SSD के साथ आता है, मेटल बॉडी में, स्क्रीन थोड़ी सी हल्के साइड पे, बट 30,000 में बढ़िया लैपटॉप है। अब अगर आपको स्क्रीन भी बढ़िया चाहिए तो 35,000 में आप HP का 15s ले सकते हो। इसमें स्पेक्स लगभग बराबर ही है और सब कुछ अपग्रेड भी कर सकते हो। और बेस्ट चीज है इसके अंदर आपको स्क्रीन अच्छी मिलती है और आपको ऑफिस भी मिलता है, जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत सही चीज है। इसके बाद 40,000 में आपको i3 का 13 जेन मिल जाएगा HP 15s में और VivoBook में। बट मैं रिकमेंड करूंगा कि आप i3 12 generation वाला लो, बट उसमें 16 GB करा लो, तो अराउंड 40,000 में आपका बढ़िया लैपटॉप बन जाएगा। 40 से 50,000 में MSI Modern 14 बहुत बढ़िया लैपटॉप है। इसके दो वर्जन आते हैं, एक तो 12 जेन i7 के साथ और दूसरा है लेटेस्ट 13 जेन i5 के साथ। दोनों लैपटॉप बढ़िया है, दोनों में से आप कोई भी चूज कर सकते हो जिसपे बढ़िया प्राइस आए। दूसरा है HP 15s i5 12 generation वाला और तीसरा है Lenovo IdeaPad Slim 3, जिसके अंदर आपको लेटेस्ट जनरेशन रैम और SSD देखने को मिलती है। अब 50 to 60,000 में बेस्ट लैपटॉप आपको जो मिल सकता है और मेरे हिसाब से स्टूडेंट के लिए परफेक्ट लैपटॉप है, Acer Swift Go। पहली बात तो Intel Evo certified है, मतलब कि fast boot time, battery life बहुत बढ़िया, मेटल बॉडी मिलती है, वेबकैम और स्क्रीन बहुत बढ़िया है इसके अंदर। प्रोसेसर भी आपको 13 जेन i5 मिल जाता है और रैम SSD वो भी लेटेस्ट है। और 60,000 से ऊपर MacBook M1 Air बहुत बढ़िया ऑप्शन है, उसको आप कंसीडर कर सकते हो। इस पे फुल डिटेल रिव्यू भी है, यहाँ आई बटन में पिन कर दे रहा हूँ, चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप विंडोज स्पेसिफिक भी हो तो सैमसंग बुक 3 या फिर एक HP का नया लैपटॉप आया है अल्ट्रा 5 के साथ, जो कि बहुत बढ़िया है। अल्ट्रा 5 की स्पेशलिटी यही है कि बैटरी लाइफ बहुत बढ़िया है, ग्राफिक्स भी बहुत बढ़िया है विदाउट डेडिकेटेड GPU। अब स्टडी प्लस वाले बंदों के लिए भाई देखो 50,000 से स्टार्टिंग होती है, 50 से 55,000 के बीच में सबसे बढ़िया लैपटॉप है MSI Thin 15।
इसके अंदर आपको 12th generation का i5 processor मिल जाता है S series का, और 2050 वाला ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा। रैम भी 16 GB है, 512 SSD, और बेस्ट चीज़ है इसके अंदर आपको 2 साल की वारंटी मिलती है। और 60,000 के आसपास इसका बड़ा भाई मिल जाता है, बस डिफरेंस ये है उसमें 3050 ग्राफिक कार्ड मिलता है और लगभग सब कुछ सेम है। 65 से 70 के बीच में 3 लैपटॉप्स हैं जो कि काफ़ी सही लगे मेरे को। पहला है गीगाबाइट का, जो काफ़ी कम पॉपुलर है बट इसके स्पेक्स बहुत तगड़े हैं। इसमें आपको i7 मिल जाता है 12th generation का, प्लस 4050 6 GB वाला, जो कि बहुत खतरनाक प्राइस टू स्पेक्स रेशियो है। इसके अलावा लेनोवो का LOQ का भी एक मॉडल आता है जिसके अंदर आपको i5 का 12 जेन का HX series processor मिल जाता है विद 3050 ग्राफिक कार्ड 6 GB वाला। और इसके अलावा नाइट्रो सीरीज जो है मेरे हिसाब से 70 to 80,000 में काफी बढ़िया है सीरीज, उनमें से आप कोई भी लैपटॉप चूज कर सकते हो। i7 में भी आता है, i5 में भी आता है, 4050, 3050, 3-4 ऑप्शन है, सबकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। और अगर आप M1 Air लेना चाहते हो स्पेशली स्टडी प्लस में, तो मेरे हिसाब से आपको 16 GB वाला लेना चाहिए, ना कि 8 GB वाला। Let me know अगर आपके अभी भी कोई भी डाउट्स बच जाते हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हो। और अगर आपको अभी लैपटॉप्स में और भी बहुत सारी चीज़ें डिटेल में समझनी है तो ये वीडियो ज़रूर चेकआउट करना।